क्या चीज बनाई है यार, और क्यों बनाई गई है, और क्यों लोग इतना इंटरेस्ट के साथ खाते हैं उसको,
मेरा नहीं है।
आज तक समझ में नहीं आया। काला जाम का कैरेक्टर है,
हम्म
हाँ,
काला है और जाम है, ये गुलाबी नहीं है। गुलाब जामुन में कोई लक्षण नहीं है,
गुलाब जामुन और गुलाब जैसे कोई खुशबू भी नहीं है।
नहीं। और इसमें पता नहीं आटा शाटा भी रहता है इसमें, अंदर एक कुछ इलायची टाइप का भी डाल देते हैं बीच में, खोया के नाम पे।
और बहुत प्रेवलेंट है, मतलब आप, हाँ हम्म हम्म
हाँ
क्या पाया,
कुछ <laughs> क्या
इलायची टाइप कुछ, ठीक है, और सीरे में तैर रहा है, और खुशबू भी नकली। यार एक तो रसगुल्ले को जलाओ मत,
हम्म
रसगुल्ला जो है ना वो ऐसे छानने की चीज नहीं है, तेल में तलने की चीज नहीं है।
गुलाब जामुन को हम लोग रसगुल्ला ही बोल देते हैं अपनी तरफ।
हाँ, हम लोग काला जाम खाते हैं,
हाँ
हम्म
है ना। गुलाब जामुन गधों के लिए ही है, जैसे राजमा घोड़ों के लिए। लेकिन मनुष्यों ने उसको मनुष्यों ने उसको अग्री कर लिया है खाना, बस चल रहा है।
I agree.
मैंने जोमेटो पे देखा है
हम्म
गुलाब जामुन।
अच्छा,
हाँ, अरे शादी वादी में गए, फ्री का मिल रहा है, गू तो खा लो। जोमेटो में तो ऑर्डर करना पड़ता है भाई, और उसके पैसे लगते हैं।
और पैसा लगता है ढेर सारा, चालीस रुपया पीस टाइप से।
कोई क्यों ऑर्डर करेगा गुलाब जामुन? अब लिस्ट में तीसरा नाम जुड़ा है,
हाँ, कैप्सिकम के बाद
राजमा, कैप्सिकम और
गुलाब जामुन,
गुलाब जामुन।
गुलाब जामुन।
गुलाब जामुन को वो भी बोलते हैं। इधर आप डी यू की तरफ चले जाओगे तो गुलाब जामुन है, जी जैम्स।
जी जैम्स।
हम्म
हाँ हाँ,
अच्छा।
हाँ, जी जैम्स,
क्योंकि आदमी एक्सेप्ट नहीं करना चाहता ना कि मैं कमला नगर में रहता हूँ, के एक्स।
<laughs> क्या
और कैसे बोले पब्लिक में कि गुलाब जामुन खाना है, जी जैम्स।
जी जैक्स।
क्या बात है।
टीचर ने एक बार एक गधे के सामने एक बाल्टी पानी रखा है। टीचर ने एक बच्चे को भी बुलाया, वो बच्चा थोड़ा उन्हें बिगड़ैल लगता होगा या ये लगता होगा संभावना है इसमें बिगड़ैल की, तो एक बाल्टी पानी रखा और एक मग्गे में पीर बाबा का दम किया हुआ पानी। तो गधे ने जो है बाल्टी का पानी पी लिया पूरा। टीचर ने बोला देखा क्या समझे? तो उस बच्चे ने कहा कि जो पीर बाबा का दम किया हुआ पानी नहीं पीते हैं वो गधे होते हैं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल सही।
वो बच्चा बड़े होकर के खानचा नाम से जाना गया।
<laughs> गालिब और आम को लेकर ये कहानी
<laughs> हाँ यस।
हाँ ये हाँ
बहुत मशहूर है।
बल्कि गधों के लिए ये भी कहा जाता है कि सावन के गधे को हरियाली सूझती है, तो एक
चिट्ठियाँ। हम्म
सावन के अंधे को,
अंधे को सॉरी
हम्म
हाँ,
हरियाली सूझती है। तो गधों के लिए कहा जाता है कि जब वो गर्मी आती है ना तो बीमार हो जाता है, ये सोच के कि मैं सब कुछ खा गया, <laughs> कुछ नहीं बचा। और जब हरियाली होती है, सावन आता है, तो खुश हो जाता है कि इतना कुछ खाने के लिए, जब कोई खा ही नहीं रहा है। तो ये गधों के लिए कहावत है, उसको अदरवाइज नहीं लेने का है।
हम्म अरे कौन लेगा गधे, गधे थोड़ी सुनते हैं तीन ताल अदरवाइज।
<laughs> लेना है तो ले लो, लेना है तो ले लो।
Teen Taal गधों के बारे में है,
हाँ
हाँ,
गधे नहीं सुनते
जो नहीं सुनते वो भी गधे नहीं हैं, मतलब ऐसा
वही।
नहीं, जुड़ जाए जुड़ जाए मामला खत्म हो जाएगा।
कुछ नहीं है। हाँ,
अच्छा, गधा होता है या गदहा होता है?
ती या गदहा होता है।
गधा,
गदहा में जो बात है ना, एक जोर है गदहा, मतलब मुझे लगता है कि यूं गधा होता होगा, पर संबोधन में जब कहा जाए तो वो गदहा हो जाता है, गधे।
जैसे हमारे हरिशंकर गुरु जी थे, मारते थे पहले गधाते नाही, गधाते नाही मतलब पता नहीं।
हाँ, संबोधन में हो गया ना।
गदहा जो है मुझे सही लगता है।
हाँ, गधा बोलने में दम है, गधा बिल्कुल मजा, गधा।
हम्म हम्म
और गधे में एक तो ध आता है, दूसरा क्या होता है, पहले उर्दू फारसी लिखते थे ना लोग, वही भाषा थी ऑफिशियल, तो उसमें गधा और गधा लिखना बहुत, उर्दू में द और ह लिखना बहुत कठिन होता है, अलग अलग ना नहीं होता वो, तो हो सकता है उसके चलते कंफ्यूजन क्रिएट हो।
हम्म हो।